हेलो गाइस, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली मूल्यांकन कार्यपत्रक नंबर थ्री करेंगे, जो कि class8 की है और विषय है सामाजिक विज्ञान। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में जगन्नाथ संप्रदाय की सबसे बड़ी संख्या में लोग माने जाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। सेकंड देखते हैं, इनमें से कौन सी जनजातीय भाषा सबसे ज़्यादा बोली जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, संथाली सबसे ज़्यादा बोली जाती है जनजातियों में। वह प्रक्रिया, क्वेश्चन नंबर थ्री, वह प्रक्रिया जिसमें अल्पसंख्यक समुदाय सामाजिक हाशियाकरण की वजह से किसी खास स्थान तक सीमित हो जाते हैं, घेटोजाइजेशन कहलाया जाता है। आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर फोर, भारतीय संविधान के मौलिक अधिकार के किस अनुच्छेद द्वारा छुआछूत को खत्म कर दिया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा अनुच्छेद सत्रह के थ्रू। क्वेश्चन नंबर पाँच में देखते हैं, भारतीय संविधान का अनुच्छेद पंद्रह किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर पाँच में देखते हैं, डी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? समानता के अधिकार से क्या है संबंधित है अनुच्छेद पंद्रह। अब देखते हैं next question, question number six में देखो क्या कहा गया है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम किस वर्ष बनाया गया था? तो ये बनाया गया था eighty nine, eight, nineteen eighty nine में। आंसर हो जाएगा सी। सी के जानू एक प्रमुख डैश कार्यकर्ता है, तो सेवन्थ का आंसर हो जाएगा आदिवासी कार्यकर्ता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एट में क्या कहा गया है, निम्नलिखित में कौन सा भारतीय राज्य सर्वाधिक आदिवासी समूह की संख्या है, जहाँ पे सर्वाधिक आदिवासी पाए जाते हैं, उसका आंसर हो जाएगा सी, मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन में हमें देखना है कि जो दोनों सेंटेंस दिए गए हैं वो सही हैं या नहीं। तो देखो, आदिवासी लोगों को अपना आवास छोड़ना पड़ता है और बी क्या है, जंगल के इलाकों में कई प्रकार के औद्योगिक क्रियाकलाप किए जाते हैं, तो इसके अंदर आ जाएगा दोनों ही क्या है सही है, तो नाइन का आंसर हो जाएगा बी। टेन में देखते हैं, भारत के सभी नागरिक मौलिक अधिकारों के हनन की स्थिति में न्यायालय में शरण ले सकते हैं, मौलिक अधिकारों की गारंटी भारत के संविधान में दी गई है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ये ए जो है बी की व्याख्या करता है। तो ये थी आज की वर्कशीट। Thank you.